देखिए एक हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? Two tower face each other separately by a distance of 25 metre as seen from the top of the first tower. The angle of dispersion of the second tower base is 60 degree and that of the top is 30 degree. The height in meter of the second tower. अब इसमें क्या बोला है समझिएगा, दो टावर है, ऑब्वियसली एक ऊंचा टावर होगा, एक छोटा टावर है। आप इस पे खड़े हुए हैं टॉप वाले पे, और यहां से जब आप देख रहे हैं टॉप ऑफ द, ठीक है, तो सबसे जब नीचे देख रहे हैं तो आपको एंगल कितना मिल रहा है, 60 डिग्री, और जब आप इसी के टॉप को देख रहे हैं तो आपको एंगल मिलता है 30 डिग्री। तो आपको ये हाइट बतानी है क्या होगी, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है 25 मीटर, राइट। अच्छा, ये डिस्टेंस h है तो ये भी h ही होगा, और इसने को अभी थोड़ी देर के लिए हम y मान लेते हैं। अब ध्यान से समझिएगा, और जब आप ऊपर से नीचे देखते हैं तो एंगल बनाते इस ढंग से हैं, पर ऐसा बना सकते हैं। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि टेन सिक्सटी क्या होगा, तो आप बोलते हैं tan sixty is h plus y upon twenty five, यानी twenty five root three equal to h plus y, या y की वैल्यू आपके पास इन टर्म ऑफ h आ गई twenty five root three minus of h, ठीक, माइनस ऑफ h। अच्छा, पूरी हाइट को भी मान सकते थे h, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अब आपने लिया टेन थर्टी, तो टेन थर्टी होगा y अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो ये हो गया वन बाय रूट थ्री, यानी twenty five root three equal to y, ठीक है। अब हमको बताना क्या है h, तो y की वैल्यू रख देते हैं। तो जैसे ही आपने y की वैल्यू रखी आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। कैसे? Twenty five root three equal to y की जगह रखा twenty five root three minus h, cross multiply कर दीजिए, तो twenty five equal to seventy five minus root three h, या root three h equal to आप बोल सकते हो फिफ्टी, तो h इक्वल टू हो गया फिफ्टी बाय रूट थ्री। तो this is the right answer. अगर आप क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करके करेंगे तो आपसे क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा।